सो, आज का जो मेकअप है ये बहुत ही ख़ास है और ख़ास दिन के लिए है। तो obviously day to night makeup हमारा लॉन्ग डे तक रहना भी चाहिए फेस के ऊपर एंड oil free रहना चाहिए। तो इसके लिए मैं आपके लिए लेकर आई हूँ ये full face makeup and step by step मैं बताऊंगी आप किस तरीके से कौन कौन से प्रोडक्ट को यूज़ करके ऑल डे मेकअप अच्छा रख सकते हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं सीरम अप्लाई करूँगी अपने फेस पे। तो फेस को वॉश करने के बाद मेक श्योर करें आप सबसे पहले अपनी स्किन पे सीरम अप्लाई कर ले। अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई है तो आप फेशियल ऑयल का यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने सीरम अप्लाई कर लिया है एंड ये अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाती है हमारे स्किन में। इसके बाद आप सनस्क्रीन अप्लाई कर लें एंड then moisturiser, जो कि मैंने ऑफ कैमरा अप्लाई कर लिया था। तो यहाँ पर मैं डायरेक्टली मॉइस्चराइज़र को अप्लाई कर रही हूँ, ठीक है। इसको अच्छे से स्किन पे अप्लाई करेंगे एंड मेक श्योर करें आप नेक भी कवर करें, क्योंकि हमारा नेक भी बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होता है, तो नेक पे ज़रूर अप्लाई करें। एंड येस, मॉइस्चराइज़र सब अप्लाई करने के बाद आपने तुरंत प्राइमर नहीं अप्लाई करना है, टू टू थ्री मिनट्स आपने वेट करना है, उसके बाद प्राइमर अप्लाई करें। यहाँ पर मैं लॉरियल का BaseMagique यूज़ कर रही हूँ एंड ये काफ़ी क्रीम फॉर्म में है, थिक है थोड़ा सा, बट येस आपके फेस को एकदम PORELESS कर देता है। अगर आपका जो स्किन है उसके पोर्स बहुत ज़्यादा छेद अगर लग दिखते हैं तो आप ये वाला प्राइमर यूज़ कर सकते हैं। एकदम पोर फिलिंग प्राइमर है, एकदम स्मूथ फिनिश देता है, एकदम PORELESS मैट फिनिश। उसके बाद लॉरियल का मैं ये 24 hours matte cover foundation use कर रही हूँ। इसको मैं सबसे पहले डॉट डॉट करके अपने फेस पर इस तरीके से अप्लाई कर लूँगी एंड इसको मैं अच्छे से स्प्रेड कर लूँगी ब्रश के हेल्प से। यहाँ पर मैं ब्रश का क्यों यूज़ कर रही हूँ उसका एक रीज़न है। सो, बहुत लोगों को ये पता नहीं रहता है। अगर आप कम प्रोडक्ट को यूज़ कर रहे हैं तो आप ब्रश का यूज़ करें तो उससे आपको फेस का कवरेज, जो फाउंडेशन है उसका कवरेज ज़्यादा मिलेगा। अगर आप प्रोडक्ट को कम अप्लाई करोगे and damp beauty blender use करोगे तो ब्यूटी ब्लेंडर क्या करेगा, वो आपका जो भी एक्सेस प्रोडक्ट है वो खा जाएगा, ठीक है। तो उससे क्या होगा, आपको फेस पे जो आपने फाउंडेशन अप्लाई किया है वो कवरेज ज़्यादा नहीं, इससे भी कम मिलेगा जो मैं अप्लाई करके अभी दिखा रही हूँ आपको। इसलिए मेक श्योर करें आप जब भी कम प्रोडक्ट यूज़ करते हैं, आप मिनिमल प्रोडक्ट यूज़ करते हैं, कम प्रोडक्ट यूज़ करते हैं तो आप ब्रश का यूज़ करें, ठीक है। नहीं तो कम प्रोडक्ट यूज़ करोगे एंड साथ में डैम ब्यूटी ब्लेंडर यूज़ करोगे तो कोई यूज़ नहीं है उसका, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर मैं कलर करेक्टर यूज़ कर रही हूँ, ठीक है, अपने जहाँ पर भी डार्क सर्कल्स वगैरह है। एंड एक चीज़ का आपने ध्यान रखना है कि आपने अंडर आइज़ के नीचे फाउंडेशन बिल्कुल भी अप्लाई नहीं करना है, आपने कलर करेक्टर को ही अप्लाई करना है।
अगर आप फाउंडेशन अप्लाई करोगे अंडर आइज़ पे बिना कलर करेक्ट किए हुए तो वो ग्रे कवरेज देगा और उस पर कंसीलर लगा दोगे तो बिल्कुल भी अच्छा नहीं देगा। ऑल डे में जैसे टाइम निकलता जाएगा वो ग्रेइश होता जाएगा आपका अंडर आइज़ एंड वो बहुत गंदा लगता है। तो ये बिल्कुल भी ना करें। तो मेकअप जो होते हैं वो स्टेप बाय स्टेप आपको फॉलो करने होते हैं, तो मेक श्योर करें सारे स्टेप अच्छे से फॉलो करें। तो मैंने माउथ एरिया के यहाँ पर वही फाउंडेशन थोड़ा सा लेके लॉरियल का अप्लाई किया था। अंडर आइज़ पे जो मैंने ऑरेंज कंसीलर अप्लाई किया था वो मैंने अच्छे से ब्लेंड कर लिया है। एंड यहाँ पर मैं सबसे पहले कंसीलर अप्लाई कर रही हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं दो कंसीलर का मैंने यूज़ किया है, एक कंसील करने के लिए और एक हाईलाइटिंग के लिए। कंसील करने के लिए मैंने लॉरियल का ही लिया है एंड हाईलाइट करने के लिए Insight का कंसीलर मैंने लिया है। तो दोनों को मिक्सअप करके यहाँ पर मैंने अप्लाई कर लिया है जहाँ पर भी मुझे ज़रूरत है हाईलाइटिंग की। तो यहाँ पर यस मैं फेस हाईलाइटिंग भी दिखा रही हूँ आपको करके आप किस तरीके से कर सकते हैं। तो बहुत टाइम बाद आपको मैं यहाँ पर आपके साथ फुल फेस मेकअप शेयर कर रही हूँ, ठीक है। तो आप इस तरीके से ये सारे स्टेप फॉलो करके अपना full face makeup all day wear कैसे आप कर सकते हो, लॉन्ग डे वेयर, तो यही कुछ स्टेप्स हैं। तो इस तरीके से ब्रश के हेल्प से मैं ब्लेंड कर रही हूँ, आप ब्यूटी ब्लेंडर भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। बट प्रॉब्लम क्या होता है ना, वो प्रोडक्ट बहुत ज़्यादा लग जाता है वहाँ पर। तो यहाँ पर मैं अंडर आइज़ के यहाँ पे भी कंसीलर को बहुत ही एक छोटे से ब्रश के हेल्प से ब्लेंड कर रही हूँ। ये पैक का कंसीलर ब्रश है, तो इसे मैं टैप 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 करके ब्लेंड कर रही हूँ। आपको ड्रैग बिल्कुल भी नहीं करना है, बस टैप टैप करके ऐसे ब्लेंड कर लेना है एंड बहुत ज़्यादा स्प्रेड नहीं करना है। मेक श्योर करें आपने जो प्रोडक्ट जहाँ लगाया है एंड उसी एरिया पे ब्लेंड करें, ठीक है। तो यहाँ पर ऑलमोस्ट मेरा ब्लेंडिंग सब हो गया है एज you can see. उसके बाद इसको मैं सेट कर लूँगी के ब्यूटी के लूज़ पाउडर से। सुरोस की ब्यूटी का मैंने जॉर्ज मी पफ लिया है। तो डायरेक्टली आपने पाउडर लेके अप्लाई नहीं करना है, अपने बैक ऑफ द हैंड पे उसे रब एक बार घुमा ले दो तीन बार ऐसे एंड then apply करें, ताकि बहुत ज़्यादा आपके अंडर आइज़ पे ये ना हो जाए, ठीक है, बेकिंग ना हो जाए। तो मैं बहुत ज़्यादा टाइम नहीं रखूँगी, जल्दी से क्विकली रिमूव भी कर लूँगी, ठीक है। उसके बाद नेक भी कवर कर लिया हमने। तो नेक्स्ट अभी यहाँ पर मैंने ले लिया है ये एक्स एक्स मेकअप रेवोल्यूशन का पैलेट, उसमें से ये शेड ले रही हूँ एंड अपने फेस को यहाँ पर कॉन्टरिंग कर रही हूँ, फेस को एक स्ट्रक्चर प्रोवाइड कर रही हूँ, क्योंकि फाउंडेशन, कंसीलर एंड बेकिंग के बाद हमारा फेस जो है पूरा फ्लैट हो जाता है। एंड येस, कॉन्टरिंग करके आप देख सकते हैं डिफरेंस हमारे फेस पे कैसे दिखाई देता है, हमारे फीचर्स को एनहांस करता है। तो ये सारे स्टेप्स आपने फॉलो करना बहुत ज़रूरी है। उसके बाद ये छोटू सा ब्रश लिया है मैंने एंड फोरहेड की यहाँ पर भी कॉन्टरिंग कर लेंगे हम, पाउडर कॉन्टरिंग कर रहे हैं यहाँ पर हम, ठीक है। तो इसे कॉन्टरिंग कर लेंगे ताकि हमारा जो फोरहेड है वो बहुत ज़्यादा बड़ा ना लगे। थोड़ा सा नोज़ को भी स्ट्रेट कर लेंगे कॉन्टरिंग करके।
तो ये ऑप्शनल है, अगर आप करना चाहें तो कर सकते हैं या स्किप भी कर सकते हैं। बट अगर आप फेस कॉन्टरिंग कर रहे हैं, चिक्स की कर रहे हैं तो नोज़ की भी कर लीजिए तो अच्छा लगेगा आपका ऑल ओवर फेस। अगर आप स्पेशल डे में ही जा रहे हैं तो नोज़ कॉन्टरिंग करना बनता है, क्योंकि ऑब्वियसली फ़ोटोग्राफी वगैरह होगी तो अच्छा लगेगा। उसके बाद वही पाउडर पफ की हेल्प से मैंने हल्का हल्का सा ब्लेंड कर लिया है, ठीक है। वैसे ही सुरोस्की ब्यूटी का पफ जो है ना जॉर्ज मी, बहुत मल्टी फंक्शनल है। इससे आप फाउंडेशन कोई भी क्रीम प्रोडक्ट को अप्लाई कर सकते हो, वॉशेबल भी है तो काफ़ी अच्छा है। तो आप चेकआउट कर लेना, इंस्टाग्राम पर है ये अवेलेबल अगर आप इंटरेस्टेड हो लेने में तो। उसके बाद डस्ट ऑफ कर दिया एक्स्ट्रा पाउडर एंड वही इनसाइड का हाईलाइटिंग कंसीलर जो था लाइटर शेड वो मैंने अप्लाई कर लिया है अपने लिड पे। एंड आईब्रोज़ को भी मैंने ऑफलाइन ही फिल इन कर दिया था शुगर की पेंसिल से। एंड यहाँ पर हमने ब्लेंड कर लिया है। पाउडर से मैं बिल्कुल भी सेट नहीं करूँगी अपने लिड को, डायरेक्टली शेडो अप्लाई करना स्टार्ट करूँगी क्योंकि वो ऑब्वियसली वो भी पाउडर ही होते हैं। तो यहाँ पर मैंने Whatsupbeauty का ये पैलेट लिया है, बहुत ही ब्यूटीफुल सा पैलेट है ये। इससे कई लुक्स मैंने बनाई भी है एंड चैनल पे डाले भी है, अगर आपने मिस कर दिया तो आप चेकआउट कर सकते हैं। तो सबसे लाइटर शेड में ले रही हूँ एंड उसको मैंने ब्लेंड कर दिया है। क्विकली क्विकली वीडियो बहुत आगे जा रही है। उसके बाद ब्राउन कलर का मैं एक पेंसिल ले रही हूँ, आप कोई भी काजल पेंसिल ब्राउन कलर की ले सकते हो, लिप लाइनर भी ले सकते हो। उसके बाद ऐसी एक विंग ड्रॉ करके आपने उसी विंग के ऊपर ये डार्क ब्राउन चॉकलेटी शेड ना ब्लेंड करना है एंड इस तरीके से एक शेप क्रिएट करनी, जैसे ग्राफिक लाइनर नहीं होता है वैसे आपने क्रिएट करनी है। बहुत ही ईजी सा है। एक टीनी मिनी सा ब्रश लेना है आपने एंड बस इस तरीके से लिड पे एक शेप क्रिएट करनी। बहुत ही ईजी सा आई मेकअप मैं आपको सिखा रही हूँ। इतना ईजी आई मेकअप मैंने अपने आई makeup tutorial में भी आप तक सिखाया नहीं होगा आप लोगों को। सो येस, अगर आप ये लुक रिक्रिएट कर रहे हैं तो do tag me on Instagram, मैं शेयर ज़रूर करूँगी स्टोरी में। उसके बाद तीसरा शेड हमारा ये है शिमर, बहुत ही ब्यूटीफुल सा शेड है एंड मेरे ड्रेस के साथ परफेक्ट मैच कर रहा था। तो इसको मैं बचे हुए आईलिड पे पूरा अप्लाई कर लूँगी फिंगर के हेल्प से, ब्रश के हेल्प से। उसके बाद लोअर लैशेस पे हम वही डार्क चॉकलेटी ब्राउन शेड को अप्लाई कर लेंगे टीनी मिनी ब्रश से। एंड येस, ये जो ब्रश है ये बेलीज के सेट में का है, बहुत ही अच्छा ब्रश है गाइस, एकदम अच्छा इन्वेस्टमेंट है, अगर आप चाहें तो ख़रीद सकते हैं, ठीक है। इसका वीडियो भी है, रिव्यू वीडियो डेमो, तो आप चेकआउट कर लेना in case if you interested. तो इसको अच्छे से अप्लाई करेंगे। यहाँ पर मैं काफ़ी <laughs> आराम आराम से कर रही हूँ वीडियो में, क्योंकि ये काफ़ी डिटेल सी वीडियो बनाई है मैंने। उसके बाद बूजी ब्यूटी का ये छोटा सा मिनी ब्लेंडिंग ब्रश लिया है, उनका न्यू सीरीज़ का ब्रश है ये। लाइटर पिंक शेड जो सबसे पहले लिया था हमने, उससे मैंने ब्लेंड किया है। Then वही चॉकलेटी ब्राउन कलर का जो काजल है वो अप्लाई कर रही हूँ वाटर लाइन पे। एंड अपर वाटर लाइन के यहाँ पर भी थोड़ा सा इस तरीके से रिटच कर लेंगे तो काफ़ी अच्छा लगेगा हमारा लुक फोटोग्राफी में। तो चलिए बातों बातों में हमारा ऑलमोस्ट मेकअप हो गया है। उसके बाद Makeup Revolution का ड्यू पैलेट लिया है, यहाँ पर मैं BLUSH एंड HIGHLIGHTER इसी पैलेट में से अप्लाई करूँगी।
तो यहाँ पर बहुत बोल लिया हमने और अप्लाई भी कर लिया है मेकअप। तो BLUSH लगा लिया है बहुत अच्छे से। एंड येस, मेक श्योर करें आप हंस के BLUSH बिल्कुल भी ना अप्लाई करें, इससे BLUSH पर फेस पे ही आपके लग जाना है एंड बहुत गंदा लगेगा वो। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं एकदम बहुत ही अच्छा लग रहा है। और उसके बाद थोड़ा सा चिन पे एंड थोड़ा सा नोज़ पे भी घुमा लूँगी मैं, काफ़ी अच्छा लगता है मुझे ब्लशी ब्लशी सा लुक। उसके बाद उसी पैलेट में से ये HIGHLIGHTER ले रही हूँ, दो कलर का ये फ्लफ़ी सा ब्रश है, उसको मैं चीक्स के हाई पॉइंट पे अप्लाई कर लूँगी इस तरीके से, क्योंकि HIGHLIGHTER बहुत अच्छा इफेक्ट देता है आपके ऑल ओवर फेस पर। इसके बाद नोज़ ऑफ द ब्रिज पूरा नहीं लगा लेना है, थोड़ा सा लगा के छोड़ के देन नीचे से अप्लाई करना है इस तरीके से, एंड then forehead यहाँ पर अप्लाई करेंगे। थोड़ा सा अच्छे से ब्लेंड कर ले चिन के यहाँ पर भी। उसके बाद मेकअप को मेकअप सेटिंग स्प्रे अप्लाई करना है, जो कि मैं यूज़ कर रही हूँ मेबलिन का fit me matte plus poreless 24 hours oil control ये वाला सेटिंग स्प्रे, जो कि सच में आपका जो मेकअप है वो लॉन्ग डे लास्ट करता है। इसको मैंने खुद अप्लाई किया है, यूज़ किया है, एक्सपीरियंस लिया है, तब भी मैं आपसे अब जाके शेयर कर रही हूँ कि यस ये वर्थ इट है बाय करना। एंड उसके बाद आपने बिल्कुल भी फेस को छेड़ना नहीं है, इस तरीके से एक फ़ैन लेना है। मेरे पास नहीं था तो मैंने इसी से काम चला लिया है, जैसे आप देख रहे हो। एंड इस तरीके से ड्राई कर ले आप, जो भी वेट है वो अपने आप ड्राई होने देना है, बिल्कुल भी हाथ नहीं लगाना है स्किन को, ठीक है, नहीं तो इससे आपका जो भी फाउंडेशन है ना वो थोड़ा सा क्रैक या पैची टाइप हो जाएगा, ठीक है, या स्किन से थोड़ा सा रिमूव भी हो जाता है, मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है। तो यहाँ पर मैंने हाईलाइट को टचअप कर लिया था। हाईलाइट को टचअप करके मेक श्योर करें हमेशा आप BLUSH को टचअप कर ले, इससे आपके फेस को ना बहुत अच्छा फिनिश मिलता है, नहीं तो HIGHLIGHTER बहुत अलग-अलग सा लगेगा, फोटोग्राफी में बिल्कुल अच्छा नहीं लगता। तो ये छोटी-छोटी टिप्स जो है ना आप माइंड में रखिए, चीज़ें अच्छा वर्क करेगी, ठीक है। उसके बाद लैशेज़ को कर्ल कर रही हूँ यहाँ पर एंड ए बी एच का मस्करा अप्लाई कर रही हूँ। ज़रूरी नहीं है आपने यही सारे प्रोडक्ट्स यूज़ करना है, आपके पास जो भी प्रोडक्ट्स अवेलेबल है, ठीक है, उसके साथ भी आप लुक को क्रिएट कर सकते हैं।
तो इसे
मैं अच्छे से अपर एंड लोअर लैशेज़ पे अप्लाई कर लूँगी फॉल्स लैशेज़ अप्लाई करने से पहले, एंड बहुत ही आराम से अप्लाई कर लेना। तो लोअर लैशेज़ पर भी अप्लाई ज़रूर करें, ये नहीं कि आपने ऊपर अप्लाई किया नीचे अप्लाई करना भूल जाए तो अच्छा नहीं लगेगा। उसके बाद आईब्रोज़ को अभी सेट कर लेंगे। तो ELF का यहाँ पर मैं डार्क ब्राउन शेड में आईब्रो जेल लिया है, आईब्रोज़ को थोड़ा सेट कर लेंगे। इसको मैं एंड में ही सब मेकअप करने के बाद, मेकअप सेटिंग स्प्रे अप्लाई करने के बाद अप्लाई करती हूँ, ताकि काफ़ी अच्छा लगे, नहीं तो प्रोडक्ट अगर कुछ इसके ऊपर चला जाएगा ना तो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा। तो मेक श्योर करें आप जब भी ब्रो जेल यूज़ करते हो तो उसको एंड ऑफ द मेकअप में ही अप्लाई करें, ठीक है। उसके बाद KAYBEAUTY का यहाँ पर मैंने लिप क्रेयॉन लिया है यहाँ पर। उससे पहले वही डार्क ब्राउन पेंसिल के साथ यहाँ पर मैं लिप लाइनिंग कर रही हूँ, ठीक है। लिपस्टिक को अप्लाई करने से पहले एक अच्छा ओम्ब्रे इफ़ेक्ट भी देगा हमारे लिप्स पे, तो आप एंड में देख सकते हैं ये सारा प्रोसेस होने के बाद कैसे लगता है।
सो, अगर
अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि यहाँ पर मैंने काफ़ी यूज़फुल टिप्स भी आपसे शेयर की है। तो और भी मेरे साथ बने रहने के लिए और भी मेरी वीडियोस देखने के लिए जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को क्लिक कर ले एंड येस कमेंट सेक्शन में हार्ट भी डाल देना जाके, उसके बाद लाइक कर देना। सो इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर लेना मुझे, वहाँ पर भी मैं अपडेट्स देती रहती हूँ। तो यहाँ पर मैंने के ब्यूटी का लिप अप्लाई कर लिया है लिपस्टिक, एंड आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा ओम्ब्रे इफेक्ट दे रहा है। तो इसे इस तरीके से करेंगे स्प्रेड, तो ये हो चुका है स्प्रेड। उसके बाद थोड़ा सा नीट एंड क्लीन कर ली हूँ मैं अपने लिप्स को कंसीलर के हेल्प से, बहुत ही हल्का सा कंसीलर लेके लिप को थोड़ा सा क्लीन किया है एंड इसको मैंने पाउडर से भी सेट कर लिया है। तो यहाँ पर मैं false eyelashes and jewellery wear करके जल्दी से आपसे मिलती हूँ। तो यहाँ पर I am back and yes मैंने इयरिंग्स वगैरह वेयर कर लिए हैं एंड बालों को इस तरीके से ओपन रखा है क्योंकि मेरे जो हेयर वो काफ़ी शॉर्ट है, आप देख सकते हैं। अगर आपके लॉन्ग हेयर है तो आप कोई भी हेयर स्टाइलिंग कर सकते हैं, पिनअप कर सकते हैं अपने हेयर को या ओपन रख सकते हैं स्पेशल डे के लिए। तो या that's it. I hope आपको आज का ये फाइनल लुक पसंद आया हो, ये all day long wear makeup look. And yes, अगर आपको पसंद आया है वीडियो तो अभी तक लाइक नहीं किया तो ज़रूर लाइक कर देना, आपका एक लाइक मेरे लिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है guys. And yes, eye makeup बहुत ही ब्यूटीफुल टर्न आउट हुआ है। आपको कैसा लगा है comment down below in the, ठीक है, कमेंट डाउन बिलो। और यस, जो यहाँ पर मैंने लिप ग्लॉस लगाया हुआ है उसका भी मैं आगे बता दूँगी कि मैंने कौन सा लगाया है। एक्चुअल में ये वेट एंड वाइल्ड का है एंड आप देख सकते हैं इसकी जो फिनिशिंग है ग्लॉसी ग्लॉसी थी, काफ़ी अच्छी है। तो सारे प्रोडक्ट्स की डिटेल आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगी। एंड चलिए यहाँ पर मैंने सोचा आपको बता ही दूँ कि मैंने कौन सा लगाया है। एक्चुअल में ये वेट एंड वाइल्ड का लिप ग्लॉस है, ये होक मेकअप से लिया था मैंने। कुछ इस तरीके से ये शेड है एंड येस ये क्लियर शेड है, दिखता पिंक है लेकिन क्लियर शेड है। आप इसको कोई भी लिपस्टिक के ऊपर अप्लाई करेंगे ना तो ये ग्लॉसी फिनिश ही देगा, ट्रांसपेरेंट सा, एंड काफ़ी अच्छा है, लॉन्ग डे स्टे भी करता है एंड अफोर्डेबल सा भी है, तो आप ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। And yes, in case if you are recreating this look, don't forget to tag me on Instagram. तो आई होप आपको पसंद आया होगा all day 24 hours long wear foundation वाला makeup tutorial. और ऐसे भी लुक्स देखने के लिए comment down below. I will see you in my next video. Till then take care and bye bye.